अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हम करने वाले हैं, which is stepping out of your comfort zone. क्योंकि जब हम कंफर्ट जोन की बात करते हैं, बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हैं, if you can relate with yourself, कभी-कभी जीवन में ऐसी परिस्थिति होती है जब आपको लगता है you are stuck somewhere, you are not growing, मतलब जहाँ थे वहीं हैं। ठीक तो है ये, क्योंकि इसमें एक सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, लेकिन I need growth. कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि मेरे अंदर पोटेंशियल है, मेरे अंदर शक्तियाँ हैं, मेरे अंदर एबिलिटी है, कैपेबिलिटी है, लेकिन वो पूरी यूज़ नहीं हो रही है। हो सकता है आप इस जॉब में, जिस जॉब में अभी हैं एट प्रेजेंट, या ये भी हो सकता है जिस रिलेशनशिप में आप हैं, किसी भी सिचुएशन में हैं, उसमें कुछ चीज़ें अच्छी हैं। अच्छी होना एक बात है, लेकिन ग्रोथ होना दूसरी बात है। तो अगर आपको ये लग रहा है कि you are stuck there और आपके पास जो पोटेंशियल और शक्ति है वो यूज़ नहीं हो रही है, which means ये एक सिग्नल है कि मुझे यहाँ से अलग, इस कंफर्ट जोन से निकल के कुछ नया करने की ज़रूरत है। लेकिन कंफर्ट जोन से ग्रोथ जोन तक एंटर करने के लिए आपको पहले गुजरना पड़ता है एक प्रोसेस में से। क्योंकि जैसे ही आप सोचते हैं, अच्छा फॉर एग्जांपल जॉब की बात है कि मैं इस जॉब को छोड़ के या इस डिपार्टमेंट को छोड़ के मैं दूसरे डिपार्टमेंट में ट्राई करूं, क्योंकि मुझे ये लगता है कि वहाँ पर मेरी क्वालिटी ज़्यादा यूज़ होगी। लेकिन बीच में एक चीज़ जो मुझे रोकती है वो क्या है? Fear. Fear of losing something, fear of unknown. क्योंकि जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे, चाहे इसमें ग्रोथ नहीं, लेकिन एटलीस्ट सिक्योरिटी है, सेफ्टी है, I feel safe कि at least I am not losing something. मगर इस जोन से जैसे ही मुझे बाहर जाना है तो मेरे अंदर डर आएगा, पता नहीं क्या होगा। एक तरफ मेरे अंदर इंस्पिरेशन आती है, मोटिवेशन आती है, I can do something better, लेकिन दूसरी तरफ मेरा मन मुझे स्टॉप करता है, पता नहीं कैसा होगा, वहाँ पे जो कलीग्स हैं वो कैसे होंगे, बॉस कैसा होगा, एटमॉस्फेयर कैसा होगा, don't know, और सचमुच मैं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, not sure. लेकिन अगर हम अपने लाइफ में ग्रोथ चाहते हैं तो अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। You know, some people they name it, they label it as satisfaction, contentment, कि मैं संतुष्ट हूँ, मैं जहाँ हूँ मैं संतुष्ट हूँ। एक्चुअली वो कई बार संतुष्टता नहीं होती है, वो होती है लेजीनेस, और हम उसे नाम दे रहे होते हैं सेटिस्फैक्शन का। तो really you need to check कि is it really contentment या लेजीनेस।
और अगर लेजीनेस है, यानी कि मेरी शक्ति ज़्यादा यूज़ हो सकती थी, ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती थी, तो I have to step out और उसके लिए इस फियर वाले जोन में से गुजर के जाना पड़ेगा। और जैसे ही आप इसको ओवरकम करते हो, एक बात अपने आप को याद करा के कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो ये बात उस टाइम पर जब फियर आ रहा है तो मुझे याद कराना है। लेकिन दूसरी बात एक और खुद को याद करानी है कि जब हम एक कदम हिम्मत का आगे बढ़ाते हैं तो भगवान की हज़ार गुना मदद हमको मिलती है। लेकिन अगर मेरा वो कदम राइट डायरेक्शन में है, पॉजिटिव इंटेंशन के साथ है, पॉजिटिव मेरा एम एंड ऑब्जेक्ट है, तो मुझे ज़रूर उसमें मदद मिलती है। But you have to take one step. फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है लर्निंग जोन, क्योंकि उसके बाद आप स्टार्ट करते हैं कुछ नया सीखना। डेफिनेटली आप बहुत सालों से कुछ नया कर ही नहीं रहे थे, आज आप नया करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कुछ नई स्किल्स, कुछ नई आर्ट, कुछ नई प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। And yes, because you want to grow, so you are ready for that. अगर मुझे ग्रो करना है तो मुझे कुछ नया चैलेंजेस को भी स्वीकार करना है, कुछ नया सीखना है। एंड इसके बाद then you enter into that growth zone, जहाँ पे आपको लगता है कि जो आपका छोटा सा कंफर्ट जोन बना हुआ था वो एक्सपैंड हो गया, and now you feel that you are really achieving the heights and you are achieving what you deserve, जो आप रियली डिजर्व करते हो। आपको लग रहा है कि yes you can do that. तो इसीलिए इस प्रोसेस को समझते हुए अपने फियर्स को let go करके let us now enter into the growth zone and step out of the comfort zone. Thank you. Om Shanti.